लो गाइज गुड मॉर्निंग के सोफ सब आई हो पाफ सब बढ़िया हम गेज में अभी दम बढ़िया हूं बजरे आठ और हम खाना बना रहे हैं और देखिए कैसे हम आज बना रहे हैं आलक की पकोड़ी की सबजी देखिए कैसे बनाते हैं तो हमने इसको पहले ही फ्येट करते तक देखिए और मुझे बिलकुल बीदया नेता के वीडियो बनाना है वीडियो बना लू फिर सोचिक ला इससे बना ले रही हूं तो मैंने इसमें मासालय डाले हैं अरुक अ धन्या मसाला, हलद zarini वेशन और यह पालक है पालक में हलद धन्या था हरी धन्याальная पती तो स्कुंपाद करके इसमें डाले बारिक कड तो मसाला डाली है 自己 हलद zarini ती नमंग डाली और यह लेस्ट लेस्ट मिर्च और जीजा का पेस्ट बनाकर इसको इसमें डाल दी हूं और बेसन और बालक को पूरा फेट ली हूं पढ़िया से और अब इसको छानूंगे पकोड़ी बना बनाकर तो देखे कैसे करेंगे किर में और फिर तड़के के लिए देखे मसाले के लिए मैंने पीच लिये हैं थोड़ा सा घूड़ा सा प्या जारी हूं बनाने पकोड़ी प्याज पत्ते के तड़का दिये हैं और उसके बाद प्याज दाल दी हूं प्याज को पूरा ब्राउन हो जाएगा भूलोंगी उसके बाद तिर जो प्याज लस्टन एंड मिर्च जो पीजा गया था उसके बाद मसाला डालोंगी तो देखिएएं था कैसे बना रहे हैं और देखिए पकोडी रेडी कर चुकिया और प्याज वालोंगी बनाई हो और आलू का भी पकोडी बनाई हो हूं पालक का भी बनाई हूं तो सब खाएंगे तो शुपा कोड़े खा चुके ज़िए मैं खाऊंगे भी तो मैं और मम्मी खाऊंगे भी नहाने गई है और अब इसको डालूंगे अब छोड़ा से माशाला डालूंगे तो मैं हात में इसके अंडर बिदी नहीं है तो पीडेनी जना कारी है तो अब देखें मैं मसाला और हल्दे डालाऍप आनला गोरी अब पोरी दी और वह में पानले हूं के अर्ड़ा कर असको तो पॉक्ष्म दूलर कर इसमें डाल हूं और ये लिए मरा और पकेगा खख़ा उस वादी बॉक्ष्मी नहीं हो जाए तो पानी थोड़ा हो डालूंगी उसका नमक डालूंगी और इसको डालूं भी बस मेरा तयार हो गया है पकोडी का सबजी फ्रेंड्स यहां पर देखें, हमारी सबजी तयार हो चुकी है, पकोड़ी की सबजी, तो इसको टेपन में पैक करने के लिए ठंडा कर रही हूँ, और यहां पर बना रही हूँ, मोटी रोटी, चावल की, तो फ्रेंड्स, अब मैं जा रही हूँ घूमने, और कहा जा रही तो हम दुने रेडियो हो चुके है, अब हम जा रहे हैं, तो फ्रेंड्स यहां पर हम कर कमण्योट में आ चुके, फिर से हम यहां पर हमेशा आते हैं, जब भी कहई जाते हैं घूमने तो मैट्रो लेना रहता है, तो हम यही पर आते हैं, यहां कभी एक्डाउम, और मेरा लुक कैसा लग रहा है आप से कमेंट में बताना है और हम जा रहे हैं मैट्रों में हम जा रहे हैं मैट्रों के पास बहुत है चलना पड़ गया जीने पर अब अब इसमें बैटें के तो हम मैट्रों से उतर चुके हैं आप नीचे जाओंगे उससे चलो ना मैं तो द्याने ने दिया यह उपर आ रहा है तो हम अक्षर धाम जा रहे हैं अब टेंपल देखो दिख रहा है यहीं से मंदित तो यहां पर हम इंट्री ले चुके हैं और जा रहे हैं अब अंदर तो यहां पर सब चीजे मतलब मोबाइल और इलेक्ट्रोनिक चीज सब चीजे एकठे कर ली जाएंगे जमा कर ली जाएंगे तो हम जा तो फ्रैंड्स यहां पर हम आचुके हैं अक्षडाम तो यहां पर देखिए सभी लोग आचुके हैं तो हम भी जा रहें अंदर और अब बैग को एक जमा कर दे पहले तो अंदर का तो हम सीन दिखा नहीं सकते हैं सिब बाहर का बैक्डाउंड दिखा दे रहे हैं और वहाँ पर है मंदिर जो टेंपल है तो अंदर जाने के मोबाइल ले जाने के लिए मना करेंगे तो हम नहीं ले जा पाएंगे तो बाहरी वीडियो बना ले रहे हैं अब जारे हैं मेट्रों में समय यहां मेट्रों से उतर चुकिए अब जारे आघर तो परेवर बहुत जाद उख रहा है जारे आघर ठंड भी लग रही है तो अपने तुपट्टेग मैंने पूरा सर पर ले रखे हैं ताकि हवाना लगे तो अब हम जा रहे हैं घर तो फ्रेंट्स हम घर आ चुके और बहुत जाए ठके हुए हैं तो सब खाना भी खा चुके हैं हम भी खाना खा चुके तो मौर्निंग का खाये थे और वहाँ पर छोले भटूरे खाये थे और समोसा चाट एंड लस्सी पिये थे तो हमने खा लिये थे तो दोपायर का हो गया था वर इस टैम बहुत जाव भूख लग गयी थी तो यहां पर मौर्म में हाज खाना बनाई है और बरतोरतन भी साफ कर चुकी थी तो हमने आये तो सब सोने जा रहे थे तो हम लोग भी अब जा रहे हैं सोने तो उसके बाद अब मैं अपने विलोग को एंड कर रही हूँ गर आपको मेरा विलोग अच्छा लगी है तो लाइक करें चाल पर रहे हैं ने सब्सक्राइब करें और मेरे विलोग को खुब सेर करें बाई बाई को ने से ड्रीम